तो हलो जस्तों आधार कार्ड पर मुबाइल नम्बर को अपडेट करना हो या पांच साल तक के बच्चों का नया आधार कार्ड इन्रोल करना हो नया आधार कार्ड बनाना हो तो यह दूनों काम आप कर सकते हैं इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का बीसिव पॉइंट लेकर क जिसके तुरू आपको दिया जाता है पूरा आधार सेंटर जिसमें आप पांच साल तक के बचों का इन्रॉल्मेंट कर सकते हैं साथ ही साथ आप किसी भी कंडिरेट का जिसके पास आधार कार्ड है उस पर एक मुबाइल नंबर आप अपडेट कर सकते हैं जाने मुबाइल नंबर हो या कोई मुबाइल नंबर चेंज करना हो इन सब चीजियों को लेने से पहले आपको जुरूब पढ़ेगी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का बीसी पॉइंट लेने की तो आज की इस फीडियो में हम आपको यहीं बताएंगे कि आप इंडिया प चैनल पर आपको नीचे की तरफ आप देखेंगे यहां पर आपको लिंक मिलेगा आई पीपीवी आनलाइन डाट काम तो यह बैसाइड है इसी पर आपको क्लिक करना है अब इस टेलिग्रम चैनल पर आने के लिए हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहां पर आप करके लिंक मिलेगा उस पर आप क्लिक कर लिए यहां इस लिंक पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके से पूरा पेज खुल करके आजाएगा यहां पर आने के बाद आपको क्या करना है कि आप उपर की तरफ देखेंगे प्रोड़क्ट सर्विस डूरिस् एक आपको नान आई पीपी कस्टूमर में आना है और लास्ट इस्टब में आप यहां के लिखा है पार्टनर्शिप विद अस ठीक है इसी पर आप कर देंगे क्लिक क्लिक करने के साथ साथ आपके सामझे फार्म खुल करके आ जाएगा जहां पर आपको चार आपसने मिलें प तो इस तरीके से यहां से एक option चुल लेंगे फर्स्ट नेम लाश्ट नेम भरेंगे मोबाइल नमबर आप अपना देंगे उसके बाद इमेल आइडी अप्सनल है लेकिन आप तो लगबग सभी के पास इमेल आइडी है तो इमेल आइडी भी आप यहां पर भर दें एड्रेस पर आप पूरा इड्रेस भर दें पिन कोड भरें उसके बाद अपना पूरेस्ट पॉस्ट आपी से सेलेक्ट कर लें सब डिवीजन डिवीजन रिजन सर्कल स्टेट यह सबी चीजिया भर दें उसके बाद यहां एनी इस पेस्फिक रिक्वेस्ट जो लिखा हुआ है यहां का यह रिक्रेश्ट फार्म जो है बीसी पॉइंट के लिए बिजनेस कर्स्पॉंडेंट के लिए यह फार्म आपका समिट हो जाएगा उसके बाद आपको यहां पर क्या करना है आप इतना काम आपको कि यहां उपर सर्च में आएंगे और यहां पर लिखेंगे बी और सी ठ सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद पर भी सी मतलब बिजनेस कर्स्पॉंडेंट से रिलेटेड यहां पर नोटिफिकेशन एक जारी किया गया है वह नोटिफिकेशन आपको दिखियाएगा यहां पर लिखा हुए मिलेगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक इन्वाइट अप्लिकेशन फार अपाइटमेंट आप इंडिविजनेस कर्स्पॉंडेंट तो इसी पर आप क्लिक कर देंगे यहां पर क्लिक करेंगे थोड़ा सा आप टाइम लेंगे और बेफसाइड आपके सामने अगला पेज इस तरीके से आजाएगा जहां पर आपको अप्लिकेश सकते हैं तो वो यहां पर बताए गया है अब आपको क्या करना है अगर आप से इस सेंटर चलाते हैं जनसे बागे अंदर आपके पास है तो आप यहां पर आजवानी से इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं ठीक है तो एप्लाई करने के लिए आपको क्या करना है कि नीचे की अब आप देखेंगे अलिका क्लिक धेर टूड़ डाउनलोड अप्लिकेशन फार्म तो यह क्लिक है यहाँ खर देंगे और अप्लिकेसन फार्म यहाँ प्लिक पर करेंगे यह इस तरीके से पूरा हिसाब से उसके बाद नाम, कंटेक्ट नमबर, एड्रेस, स्टेट, अल्टेरेट, मुवाइल नमबर, पैंकार नमबर, इमेल आईडी, लेटिटीट, लेंगिटीट, ये चीज़ें आप निकाल सकते हैं जब आप जाएंगे अपने मैप में, ठीक है, वैसे ये से सेंटर के ल अब आपका जिस किसी भी ब्रांच में, इंडिया पोस्ट पेमेंट बेंक की, जिस किसी भी ब्रांच में आपका एकाउंट है, वो यहां पर भर देंगे, पूरा डिटेल, उसके बाद है, बिजनेस करस्पोंडेंट, डिकलेरेशन, तो यहां पर आप अपना दुकान का 16 यह सभी चीज़ें आप भर देंगे, ठीक है, उसके बाद लिस्ट आप डाकुमेंट, तो यहां पर इंडिविज्वल आइडिटी, तो अपनी पहचान के लिए आप यहां पर कोई एक आईडी लगाएंगे, और अपने पते के प्रभाड के लिए, ठीक है, तो यहां पर आप आधार कार्ड ही लगा दीजिए, या डाइविंग लैसेंस वोटर आइडी कार्ड हो तो यह आप लगा सकते हैं, इतना करने के बाद यह दोनों फार्म आपके हो गए, दोनों फार्म साथ ही साथ आपने जो और कॉपी थी आपके पास जो सपोर्टिंग डाकुमेंट, जैसे कि आधार कार्ड हुआ या पें कार्ड या बोटर आइडी डाइविंग लैसेंस चो भी डाकुमेंट थे इन सबी को आपको स्केन कर लेना है, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे करते हैं हम पें कार्ड को बनाने में, ठीक है उसी तरीके से आपको एक के बाद देक करके पूरा एक पीडियो फाइल तयार कर लेना है पीडियो फाइल तयार हो जाएं उसके बाद आप यहां पर आएंगे और नीचे की तरफ लिखा हुए देखेंगे लिखा है सर्कल अंड ब्रांच तो यहां पर प्लिक कर देंगे अब आपको यह पता होना चाहिए कि आपकी सर्क कर लिया कर लिया कि अब देखी यहां पर मैं भी बता तो आप जिसकी रिस्टेड से आउँ पो अपना सेलेक्ट करें उत्रप्रद्थ मेने सेलेक्ट कर लिया उसके बाद में आब आपको यहां पर ब्रांच ने ठीक है आपको सब दिष्टिक दिखाए के तो मेंड है तो मैं उसकी बाद कर रहा हुँ अब इसका जूव यह वहां पर बैठ़ता हो उनके बारे में यहां पर पूरी डिटिल दिखाएक्वाई है ऑफ को क्या करना है इस इमेल Id को यहां से कर लेना है copy ठीक है copy करेंगे copy करने के वब आपको जाना है Gmail में वो चाहें अको superior उपने mo contact मेलान मैं अपने computer से भीक को अपने in खोल कर डूल यह up को यहीं जैना और आपको नंटीन कर देनी है यह की आप मैं आपको किस तरहक की तरीकीश आप आप यहां पर देखें हम आ चुके हैं यह इमेल को भीजने के डाफ्ट पेज पर ठीक है यहां पर हमें लिख देना है वही इमेल इडि जो भी हमने कॉपी किया था वही मेडी अभी इहां डाल देंगे उसके बाद में सब्यक्त में आपको लिख देना है फार पीसी कि रचिस्ट्रेशन ठीक है इतना बढ़ने उसके बाद आपको क्या गरना है आप अपना मैसे टी लिखेंगे मैसे में आपको मैं ऐसे ही बता देता हूं आपको ड़ोको नहीं आप बस इतना लिग दीजिए कि सर और फिल थी टोटल इंगली लिखना है को हिंदी में कुछ नहीं लिखना है वहां पर आप लिखती जी का सर या मैं मैं एक चलाता हूं और मैं बीसी पॉइंट लेना चाहता हूं इंडिया पॉस्ट पेयमेंट प्रेंग का मैंने अपना पूरा फार्म आपको अटेज कर दिया है साथ में तो आप इसे एक इसे नहीं कर सकते हैं तो गूगल ट्रांसिलेट से उनको इंग्लेस में कर लिए उसके बाद आप यहां पर आएंगे नीचे की तरफ अटेजमेंट लिखाए ठीक इस अटेजमेंट पे क्लिक करके आप वो पीडिया फाइल जो भी आपने बनाई है उसे आप सेलेक्ट करके आप यहां पर आएड कर दिया करने के बाद आप इसे कर दिएगा सेंड इस फाइल को सेंड करने के कुछ समय बाद लगवद 10-15 दिनों में आपको एक मैसेज में मिल जाएगा जैसे जो कुछ वहां पर होगा और मैसे जो भी रिप्लाइब को मिलता है अगर पोजिटी मिलत है तो इसके मिलने के तुरंत बाद आपको यह सर्विस मिल जाएंगी तो ऐसा नहीं है आपको कुछ दिन इसमें काम करना पड़ेगा क्योंकि जो लोग यहां पर इस पॉइंट को चला रहे हैं उनको तुरंत सर्विस नहीं दी गई है बलकि काम करने के बाद ही सर्विस मिल देगी फिलाल इस समय पर जितने भी जीडियास हो या जितने भी पोस्ट मेंड हो सब के पास आइडी इनेवल है और लोग इस पर काम कर रहे हैं तो आई होप कि इस वीडियो में जो मैंने अप लोगों को जनकारी दी है इंडिया पोस्ट मेंड को लेने की और साथ इसाथ इसके थुरू आधार का काम करने की तो बुझ जनकारी आपको समझ भी आई होगी और पसंद भी आई होगी वीडियो चलगा है तो लाइक कर दीजिए कल भी इस तरीका का एक नया वीडियो देखना है चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिएगा मिलते है अगले वीडियो म नहीं किया है तो तीर किस बात की का नाम है नवीत आपको लिंक मिल जाएगा या डार्येक्ट चैनल पर जाकर के सर्च करें मिन लोगो देख लें यहीं लोगो आएगा इसे जॉइस कर लें यहां पर मैं पर डेंवों के लिए अपडेट लाता हूं नहें बाद